जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस घटना चक्र के पूर्वावलोकन सीरीज में, जिसमें लोग सामान्य भूगोल कर रहे हैं भारत एवं विश्व का। यह हमारा कंटिन्यू वीडियो लेक्चर होगा। इस पहले वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने सामान्य परिचय कर लिया था, फिर भौतिक विभाजन भी हम लोगों ने पूरा कर लिया था। आज हम लोग शुरू करने वाले हैं भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। तो आप लोग से बस ये अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, ताकि हम और अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए बना कर ला सकें। और जैसे हम लोगों ने यह भूगोल का शुरू किया है, उसी तरह से भूगोल के समाप्त करने के बाद हम लोग इतिहास का करेंगे, फिर राज्य व्यवस्था का करेंगे, भारतीय इकॉनमी का करेंगे और अन्य वीडियो भी करेंगे। तो आप लोग बस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार का यूपीएससी एग्जाम या फिर बीपीएससी का 70th PT देने वाले हैं, उन तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएँ, ताकि वह भी अपना एग्जाम की तैयारी और अच्छे से कर सकें। आप लोग भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बार देखें, जितना ज़्यादा बार देखेंगे उतना ही आप अच्छा आपका रिवीजन होगा और उतना ही अच्छा आप लोग एग्जाम में परफॉर्म कर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आप हमारा आज का वीडियो सेशन, जहाँ से हम लोगों ने पिछला छोड़ा था वहीं से आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं। तो बस आपसे फिर से ये अनुरोध रहेगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें और वीडियो को कंटिन्यू देखते रहें, ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके और आप लोग एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, जहां हम लोगों ने पिछले वीडियो लेक्चर में छोड़ा था। आज हम लोग राज्य एवं हाँ यहाँ भारतीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेश <clears throat> हमारा आज का टॉपिक है। इससे पहला सेक्शन है राज्य। तो आप लोग जानते ही होंगे अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश है, उसी के बारे में प्रश्न है। आइए देखते हैं। पहला प्रश्न, लातूर किस प्रांत में है? तो यह बी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। लातूर किस प्रांत में है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है भारत में और यह बी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र का अंग है। विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है भारत का और यह कहाँ है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र का अंग है। पाट अंचल अवस्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा झारखंड में। पाट अंचल स्थित है कहाँ? तो झारखंड में। झुमरी तिलैया रेडियो पर गीतों की फरमाइश के लिए प्रसिद्ध किस राज्य में स्थित है? तो यह हो जाएगा बी ऑप्शन झारखंड। झुमरी तलैया रेडियो पर गीतों की फरमाइश के लिए प्रसिद्ध किस राज्य में स्थित है? तो यह झारखंड में है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा आंध्र प्रदेश। भारत के निम्न राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा आंध्र प्रदेश। मणिपुर की अधिकांश जलधार धरातल है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पर्वतीय। मणिपुर की अधिकांश धरातल है किस तरह के? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पर्वतीय पर्वतीय। मणिपुर में कुछ लोग लटकी हुई गाद, सिल्ट से बंधे अप, अप्रतीर्ण वीड्स और सड़ती वनस्पति के तैरते हुए द्वीपों फ्लोटिंग आइलैंड पर बने हुए मकानों में रहते हैं। इन द्वीपों को कहते हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा फुमडी।
मणिपुर के कुछ लोग लटकी हुई गाद सिल्ट से बंधे अप्रतिन वीड्स और सड़ती वनस्पतियों के तैरते हुए द्वीप फ्लोटिंग आइलैंड पर बने हुए मकानों में रहते हैं। इन द्वीपों को क्या कहते हैं? तो फुमडी हो जाएगा। भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट का नाम से जाना जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कर्नाटक। भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कर्नाटक। कहा जाता है कि भारत में सिलिकॉन वैली स्थित है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा बेंगलुरु में। कहा जाता है कि भारत में सिलिकॉन वैली स्थित है कहाँ? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बेंगलुरु में। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? तो औरंगाबाद आंध्र प्रदेश यह गलत है, पालनपुर गुजरात यह बिल्कुल सही है, हुबली महाराष्ट्र गलत है और गुंटूर उड़ीसा यह बिल्कुल गलत है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा पालनपुर गुजरात। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ मैदान यह बिल्कुल सही है, झारखंड हो जाएगा छोटा नागपुर पठार यह बिल्कुल सही है, महाराष्ट्र हो जाएगा वृष्टि छाया प्रदेश यह बिल्कुल सही है और आंध्र प्रदेश मलनाड यह गलत है। तो डी ऑप्शन इसमें हो जाएगा आंध्र प्रदेश मलनाड गलत है। निम्नलिखित नगरों में से कौन राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश में अवस्थित है? तो इसका आंसर स्टार मार्क है। मैं आप लोगों के लिए चार ऑप्शन पढ़ देता हूँ, अम्बाला, खुर्जा, करनाल और रोहतक। नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चयन करें। तो यहाँ पे आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग इसे चाहें तो यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा पढ़ सकते हैं कौन कौन सा राज्य कौन कौन सा क्षेत्र इसके अंदर आता है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है तो हरियाणा का भाग है, पंजाब का भाग नहीं है, राजस्थान का भाग है और उत्तर प्रदेश का भाग है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा हरियाणा का भाग नहीं है। यदि कोई पश्चिम से पूर्व की यात्रा करते हैं तो नीचे दिए हुए विकल्पों से मिलने वाले चार नगरों या शहरों का कौन सा सही क्रम है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बीकानेर पहले आ जाएगा, फिर अलीगढ़ आ जाएगा, फिर दरभंगा आ जाएगा, फिर नौगांव आ जाएगा। यदि कोई पश्चिम से पूर्व की यात्रा करता है तो नीचे दिए हुए विकल्पों में से मिलने वाले चार नगरों या शहरों का कौन सा सही क्रम है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बीकानेर पहले, फिर अलीगढ़, फिर दरभंगा, फिर नौगांव। दिए गए मानचित्र में दिखाए गए जम्मू और कश्मीर की एक हिस्से के खाका मानचित्र में ए बी सी डी से चिन्हित स्थान क्रमशः निरूपित करते हैं। तो ए बी सी डी दिया हुआ है तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ए हो जाएगा बारामूला, बी हो जाएगा श्रीनगर, सी हो जाएगा अनंतनाग और डी हो जाएगा कारगिल। सी ऑप्शन हो जाएगा बारामूला, श्रीनगर, अनंतनाग और कारगिल। निम्न वाक्यों में से कौन सा सही है? तो ए ऑप्शन इसका हो जाएगा मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगती है। निम्न वाक्यों में कौन सा सही है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगती है। क्षेत्रफल के अनुसार निम्नलिखित राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो पहले हो जाएगा मध्य प्रदेश, फिर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, फिर हो जाएगा आंध्र प्रदेश, फिर हो जाएगा बिहार।
क्षेत्रफल के अनुसार निम्नलिखित राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा तीन चार एक दो। पहले मध्य प्रदेश, फिर उत्तर प्रदेश, फिर आंध्र प्रदेश, फिर बिहार। यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे कि कुछ कुछ क्वेश्चन में स्टेट्स के नाम उल्टे पुल्टे आ रहे हैं, क्योंकि यह प्रश्न उन्नीस सौ पंचानवे का है, जब मतलब उन्नीस सौ पंचानवे का, और इसी तरह से दो हज़ार से पहले का प्रश्न कुछ कुछ है जिसमें बिहार झारखंड एक था, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ एक था, उत्तर प्रदेश उत्तराखंड एक था, आंध्र प्रदेश तेलंगाना एक था। तो कई सारे राज्य आपको लग रहे होंगे कि अभी के सिनेरियो के हिसाब से थोड़ा सा अजीब है, तो अजीब नहीं है, वो पहले के क्वेश्चन पूछे हुए तो इसलिए उसका आंसर उस तरह का है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित राज्यों में से किसका क्षेत्रफल सबसे कम है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु। निम्नलिखित राज्यों में किसका क्षेत्रफल सबसे कम है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु। जबकि आज के हिसाब से अगर इसमें देखेंगे तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा, क्योंकि आंध्र प्रदेश से अब तेलंगाना अलग हो गया तो उसका क्षेत्रफल घट गया तमिलनाडु से। परंतु यह दो हज़ार तीन का प्रश्न है तो इसीलिए तमिलनाडु ऑप्शन में आ रहा है। भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल अनुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा चौथा। भारत के समस्त राज्यों के में क्षेत्रफल अनुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा चौथा। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय एवं क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान दो हज़ार ग्यारह की जनगणना पर है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय दो हज़ार ग्यारह की जनगणना पर है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। भारत का लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है। ये तीन राज्य कौन कौन से? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। भारत का लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है। ये तीन राज्य हैं तो सी ऑप्शन राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य हैं तो ये ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य कौन कौन से हैं? तो ए ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। निम्नलिखित में से कौन भारत के राज्यों का उनके क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में सही क्रम है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। निम्नलिखित में से कौन भारत के राज्यों का उनके क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में सही क्रम है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले हो जाएगा राजस्थान, फिर हो जाएगा महाराष्ट्र, फिर हो जाएगा कर्नाटक, फिर हो जाएगा तमिलनाडु। सी ऑप्शन हो जाएगा एक तीन चार दो। पहले राजस्थान, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक, फिर तमिलनाडु। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य क्षेत्रफल में सबसे छोटा है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तराखंड। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य क्षेत्रफल में सबसे छोटा है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तराखंड। भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा एवं क्षेत्रफल से बारहवां राज्य है तो डी ऑप्शन हो जाएगा बिहार। भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा एवं क्षेत्रफल से बारहवां राज्य है तो डी ऑप्शन हो जाएगा बिहार। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा उत्तर प्रदेश की सीमावर्ती है?
तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो तीन चार, मतलब राजस्थान, छत्तीसगढ़ और झारखंड। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा उत्तर प्रदेश की सीमावर्ती है? तो राजस्थान, छत्तीसगढ़ और झारखंड, बी ऑप्शन दो तीन चार। असम कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा हुआ है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सात। असम कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा हुआ है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सात। छत्तीसगढ़ की सीमा उभयनिष्ठ नहीं है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा बिहार के साथ। छत्तीसगढ़ की सीमा उभयनिष्ठ नहीं है किसके साथ? तो बिहार के साथ नहीं है, बाकी महाराष्ट्र के साथ है, उड़ीसा के साथ है और आंध्र प्रदेश के साथ है। निम्न नगरों में से मध्य समुद्री तल से किसकी ऊंचाई अधिकतम है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बेंगलुरु। निम्न नगरों में से मध्य समुद्र तल से किसकी ऊंचाई अधिकतम है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बेंगलुरु। निम्नलिखित में से कौन से कथन राजस्थान के मरु क्षेत्र के लिए सही है? सही उत्तर का चयन हो तो नीचे दिए गए कोड का उपयोग कीजिए। तो इसमें डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार, चारों सही है। ये देखते हैं एक करके। यह विश्व का सबसे घना बसा मरुस्थल यह बिल्कुल सही है। यह लगभग दस हजार वर्ष पुराना है, जिसका कारण अत्यधिक मानवीय हस्तक्षेप रहा है, यह भी सही है। यह केवल 40 से 60 प्रतिशत क्षेत्र ही कृषि हेतु उपयुक्त है, यह बिल्कुल सही है। शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि के कारण चारागाह क्षेत्र के विस्तार पर कुप्रभाव पड़ता है, यह बिल्कुल सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार, चारों सही है। फिर से देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा कथन राजस्थान के मरु क्षेत्र के लिए सही है। सही उत्तर का चयन है तो नीचे दिए गए कोड का उपयोग कीजिए। तो यह विश्व का सबसे घना बसा मरुस्थल है, यह बिल्कुल सही है। यह लगभग दस हजार वर्ष पुराना है, जिसका कारण अत्यधिक मानवीय हस्तक्षेप रहा है, यह बिल्कुल सही है। यह केवल 40 से 60 प्रतिशत क्षेत्र ही कृषि हेतु उपयुक्त है, यह बिल्कुल सही है। शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि के कारण चारागाह क्षेत्र का विस्तार पर कुप्रभाव पड़ा है, यह बिल्कुल सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार। भारत का एक विशेष राज्य निम्नलिखित विशेषताओं से युक्त है, तो कौन सा राज्य है यह देखना है। यह उसकी अक्षांश पर स्थित है जो उत्तरी राजस्थान से होकर जाती है। इसका अस्सी प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वन आवर्तनी आवर्तनगत है, मतलब अस्सी परसेंट ज़्यादा क्षेत्र वन के अंदर आता है। बारह परसेंट से अधिक वनाच्छादित क्षेत्र इस राज्य के रहित क्षेत्र नेटवर्क के रूप में है, तो यह ऑप्शन हो जाएगा ए अरुणाचल प्रदेश। फिर से यह उसी अक्षांश पर स्थित है जिस जो उत्तरी राजस्थान से होकर जाती है। इसका अस्सी परसेंट से अधिक क्षेत्र वन आवर्तना आवर्तनगत है। बारह परसेंट से अधिक वनाच्छादित क्षेत्र इस राज्य के रक्षित क्षेत्र नेटवर्क के रूप में है। तो ये ऑप्शन हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश के बारे में यह चर्चा की गई थी। कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा पश्चिम बंगाल। बाकी मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा है। कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा पश्चिम बंगाल नहीं है, बाकी मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा है। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश राज्य एक अलग राज्य बना तब उसकी राजधानी कौन बनी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा करनूल। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश राज्य एक अलग राज्य बना तो उसकी राजधानी कौन बनी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा करनूल।
देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तर प्रदेश। देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तर प्रदेश। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कच्छ। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत का निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो कच्छ हो जाएगा। सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है तो सी ऑप्शन हो जाएगा चार राज्यों की सीमा। सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है चार राज्यों की सीमा, सी ऑप्शन। चार दक्षिणी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु में से कौन सा सबसे अधिक भारतीय राज्यों के साथ सीमावर्ती है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में से प्रत्येक। चार दक्षिणी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में से कौन सा सबसे अधिक भारतीय राज्यों के साथ सीमावर्ती है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में से प्रत्येक। निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कौन एक तेलंगाना राज्य की सीमा बनाता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कौन एक तेलंगाना राज्य की सीमा बनाता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। निम्न में से कौन सुमेल नहीं है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मणिपुर और आइजॉल नहीं है, बाकी त्रिपुरा, अगरतला बिल्कुल सही है, नागालैंड कोहिमा सही है, अरुणाचल प्रदेश ईटानगर सही है। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है, तो बी ऑप्शन इसमें गलत है। गुजरात की राजधानी कौन सी है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा गांधीनगर। गुजरात की राजधानी कौन सी है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा गांधीनगर। राजस्थान की राजधानी कौन सी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा जयपुर। राजस्थान की राजधानी कौन सी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा जयपुर। ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी है तो ए ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद। भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी क्या है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो मिजोरम, आइजॉल यह बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो मिजोरम, आइजॉल यह सही है, बाकी तीनों ऑप्शन इसमें गलत हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है? तो डी सी ऑप्शन हो जाएगा बेंगलुरु। बाकी चंडीगढ़, भुवनेश्वर और गांधीनगर सुनियोजित नगर है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा बेंगलुरु। यहाँ पे मिलान करने के लिए दिया हुआ है सूची एक को सूची दो से। तो असम हो जाएगा, असम का हो जाएगा दिसपुर, नागालैंड का हो जाएगा कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश का हो जाएगा ईटानगर और मेघालय का हो जाएगा शिलोंग। बी ऑप्शन हो जाएगा तीन दो चार एक, तीन दो चार एक। असम हो जाएगा दिसपुर, नागालैंड हो जाएगा कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा ईटानगर और मेघालय हो जाएगा शिलोंग। फिर से यहाँ पे मिलान करने के लिए दिया हुआ है, तो आइए देखते हैं। तो असम का हो जाएगा दिसपुर, मिजोरम का हो जाएगा आइजवाल, गुजरात का हो जाएगा गांधीनगर और मणिपुर का हो जाएगा इम्फाल। बी ऑप्शन हो जाएगा तीन चार एक दो, तीन चार एक दो। असम का हो जाएगा दिसपुर, मिजोरम का हो जाएगा आइजवाल, गुजरात का हो जाएगा गांधीनगर और मणिपुर का हो जाएगा इम्फाल।
भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमाओं को छूता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तर प्रदेश। भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमाओं को छूता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तर प्रदेश। मध्य प्रदेश से किस राज्य की सीमा नहीं छूती है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा झारखंड। मध्य प्रदेश से किस राज्य की सीमा नहीं छूती है? तो झारखंड नहीं छूती, बाकी राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र छूती है। भारत के संदर्भ में छत्तीसगढ़ किस भू आकृति प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा प्रायद्वीपीय उच्च भूमि। भारत के संदर्भ में छत्तीसगढ़ किस भू आकृति प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा प्रायद्वीपीय उच्च भूमि। अब अगला केंद्र शासित प्रदेश, इसमें देखते हैं पहला प्रश्न, भारत में केंद्र शासित राज्यों की संख्या कितनी है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सात। भारत में केंद्र शासित राज्यों की संख्या कितनी है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सात। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा दिल्ली। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य है कौन सा? तो सी ऑप्शन दिल्ली। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित क्षेत्र कौन सा है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा लक्षद्वीप। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित क्षेत्र कौन सा है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा लक्षद्वीप। पुदुचेरी के क्षेत्र विभाजित पाए जाते हैं तो सी ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश राज्य में। पुदुचेरी क्षेत्र विभाजित पाए जाते हैं कहाँ कहाँ? तो तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश राज्य में। निम्न में से एक केंद्र शासित क्षेत्र नहीं है तो ए ऑप्शन हो जाएगा त्रिपुरा में। बाकी दमन एवं द्वीप है, लक्षद्वीप है और पुडुचेरी है। तो निम्न में से एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है कौन सा? तो ए ऑप्शन हो जाएगा त्रिपुरा। दमन और दीव के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो स्वतंत्रोत्तर ब्रिटिश आधिपत्य में था, यह बिल्कुल गलत है। दमन एवं दीव के बीच खंबात की खाड़ी है, ये बिल्कुल सही है। इसकी राजधानी दमन है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन सही है, पहला इसमें गलत है। यहाँ पे एक मैप दिया हुआ है, देख लीजिए। इसका प्रश्न है, ऊपर दिए गए मानचित्र है संघ शासित क्षेत्र, तो सी ऑप्शन हो जाएगा दादरा एवं नागर हवेली। सिलवासा राजधानी है किसकी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा दादरा एवं नागर हवेली की। सिलवासा राजधानी है किसकी? दादरा एवं नागर हवेली की। इनमें से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गोवा नहीं है, बाकी लक्षद्वीप, दादरा नागर हवेली है और चंडीगढ़ है। इनमें से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो ए ऑप्शन गोवा नहीं है। देश के किस राज्य का भाग राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल नहीं है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा मध्य प्रदेश, बाकी दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश का क्षेत्र शामिल है। देश के किस राज्य का भाग राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल नहीं है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा मध्य प्रदेश। अब अगला है प्रजाति और जनजातियाँ। तो यहाँ पे दिया हुआ है कौन कौन सी जनजाति किस राज्य में स्थित है। तो आइए इस पे प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न हमारे स्क्रीन पे ये रहा। यहाँ पे सूची दिया हुआ है और सूची दो दिया हुआ है, जनजाति और अवस्थिति कौन कहाँ आता है, तो मिलान करने का दिया हुआ है। आइए देखते हैं। जारवा हो जाएगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, कुकी हो जाएगा मणिपुर में, थारू हो जाएगा उत्तर प्रदेश में और गोंड हो जाएगा मध्य प्रदेश में।
बी ऑप्शन इसका हो जाएगा चार तीन एक दो, चार तीन एक दो। जारवा हो जाएगा अंडमान निकोबार में, कुकी हो जाएगा मणिपुर में, थारू हो जाएगा उत्तर प्रदेश में और गोंड हो जाएगा मध्य प्रदेश में। खाली स्थान, ये पीले वर्ण के तिर्यक नेत्र, उठी हुई कपोल अस्थि, छुटपुट केश और मध्य ऊंचाई वाले व्यक्ति होते हैं। इसका संदर्भ है किससे? तो डी ऑप्शन हो जाएगा मंगोलियाइड जनों से। खाली स्थान, ये पीले वर्ण के तिर्यक नेत्र, उठी हुई कपोल स्थिति, छुटपुट केश और मध्य ऊंचाई वाले व्यक्ति होते हैं। इसका संदर्भ है किससे? तो डी ऑप्शन हो जाएगा मंगोलियाइड जनों से। उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजाति समूह पाया जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मंगोलियाई। उत्तर पूर्वी भारत में पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजातीय समूह पाया जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मंगोलियाइड। भारत के निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड प्रजाति से संबंधित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा संथाल। भारत के निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड जनजाति से संबंधित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा संथाल। भारत के निम्नलिखित भागों में द्रविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? ये ऑप्शन हो जाएगा दक्षिण भारत में। भारत के निम्नलिखित भागों में द्रविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा दक्षिण भारत में। भारत में जो एकमात्र मन वाव कपी पाया जाता है वह है कहाँ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा असम के श्वेताभ गिवन में। भारत में जो एकमात्र मानवाव कपी पाया जाता है वह है कहाँ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा असम के श्वेताभ गिवन में। निम्न में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा हरियाणा। निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई? तो सी ऑप्शन हो जाएगा हरियाणा में। अधोलिखित में कौन सा जोड़ा सही है? यहाँ पे जनजाति दिया हुआ है, मूल राज्य दिया हुआ है। तो थारू जनजाति उत्तर उत्तराखंड या बिल्कुल सही है। भूटिया उत्तर प्रदेश या गलत है। मुंडा बिहार गलत है। कोल राजस्थान गलत है। तो ए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा थारू उत्तराखंड। कौन सी जनजाति दिवाली को शोक के त्यौहार मनाती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा थारू। कौन सी जनजाति दिवाली को शोक का त्यौहार मनाती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा थारू। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति दिवाली को शोक के रूप में मनाती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा थारू। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के शोक के रूप में मनाती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा थारू। निम्नलिखित में से किस हिंदू त्यौहार को थारू लोग शोक पर्व के रूप में मनाते हैं? तो बी ऑप्शन हो जाएगा दीपावली। निम्नलिखित में से किस हिंदू त्यौहार को थारू लोग शोक के पर्व में मनाते हैं? तो दीपावली को। भारत के निम्नलिखित में से किन राज्यों में थारू जनजाति निवास कर रही है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तराखंड तथा उत्तर प्रदेश। भारत के निम्नलिखित में से किन राज्यों में थारू जनजाति निवास कर रही है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तराखंड तथा उत्तर प्रदेश। थारू लोग लोगों का निवास कहाँ है? तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ, आप लोग चाहें तो यहाँ ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से पढ़ सकते हैं।
निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। यहाँ पर जनजाति है और राज्य है। उपयुक्त युग्मों में कौन सा सही सुमेलित है या देखना है। तो लिम्बू सिक्किम यह बिल्कुल सही है, करबी हिमाचल प्रदेश यह गलत है, डोंगरिया कोंद उड़ीसा यह बिल्कुल सही है, बोडो तमिलनाडु यह गलत है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा एक और तीन इसमें सही है। लुम्बी सिक्किम सही है और डोंगरिया कोंद उड़ीसा बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन धौलाधर श्रेणी क्षेत्र की प्रमुख जनजाति है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गद्दी। निम्नलिखित में से कौन धौलाधर श्रेणी क्षेत्र की प्रमुख जनजाति है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गद्दी। गद्दी लोग निवासी हैं तो बी ऑप्शन हो जाएगा हिमाचल प्रदेश के। गद्दी लोग निवासी कहाँ के? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हिमाचल प्रदेश के। संथाल निवासी हैं तो डी ऑप्शन हो जाएगा पूर्वी भारत के। संथाल निवासी कहाँ के? तो पूर्वी भारत के। निम्नांकित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो भील गुजरात यह बिल्कुल सही है, जौनसारी उत्तराखंड यह बिल्कुल सही है, संथाल छत्तीसगढ़ यह गलत है, खासी मेघालय यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, संथाल छत्तीसगढ़। संथाल में विवाह का सबसे सामान्य रूप कौन सा है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा बुपला। संथाल में विवाह का सबसे सामान्य रूप कौन सा हो जाएगा? तो डी ऑप्शन हो जाएगा बुपला। ऋतु प्रवास किया जाता किया करते हैं तो ए ऑप्शन हो जाएगा भूटिया। ऋतु प्रवास किया करते हैं कौन? तो ए ऑप्शन हो जाएगा भूटिया। बोडो निवासी इनहेबिटेंट्स हैं कहाँ के? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गारो पहाड़ी के। बोडो निवासी इनहेबिटेंट है कहाँ के? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गारो पहाड़ी के। गारो जनजाति है कहाँ के? तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से पढ़ सकते हैं। खासी एवं गारो भाषा बोलने वाली जनजाति पाई जाती है, तो इसका भी आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग इसे नीचे पढ़ सकते हैं। यह स्टार मार्क इसलिए दिया हुआ है क्योंकि ये निवास जनजाति लोग हैं जो एक राज्य में नहीं होते, एक से अधिक राज्यों में आ जाते हैं और वहाँ या यहाँ पे ऑप्शन में आ जाता है, तो इसलिए आंसर देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आप लोग इस चीज़ को समझते होंगे, पढ़कर समझ में आ जाएगा। निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा चेंचू। निम्नलिखित जनजातियों में कौन सी केरल में पाई जाती है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा चेंचू। निम्नलिखित में से भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गोंड। निम्नलिखित में से भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गोंड। भारत में सर्वाधिक जनजाति कौन सी है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा भील। भारत में सर्वाधिक जनजाति कौन सी है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा भील। यहाँ पे गोंड इसलिए था क्योंकि ये देखिए 2000 का क्वेश्चन पूछा हुआ है और ये 2021 का क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो 2011 सेंसस के बाद ये डाटा चेंज हो गया, तो इसलिए डी ऑप्शन हो जाएगा भील हो जाएगा इसका। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है तो बी ऑप्शन हो जाएगा गोंड। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? तो गोंड हो जाएगा बी ऑप्शन। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गोंड। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गोंड। टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा नीलगिरी की पहाड़ियों पर। टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा नीलगिरी की पहाड़ियों पर। निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन टोडा जनजाति का मूल निवास क्षेत्र है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा नीलगिरी पहाड़ियाँ। निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन टोडा जनजाति का मूल निवास क्षेत्र है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा नीलगिरी पहाड़ियाँ। अंडी और अपोर तिपी नाम से प्रचलित विवाह किस आदिवासी समुदाय से संबंधित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा हो। अंडी और अपोर तिपी नाम से प्रचलित विवाह किस आदिवासी समुदाय से संबंधित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा हो। निम्नलिखित जनजाति में से कौन बहुपति विवाह की प्रथा को मानता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा टोडा। निम्नलिखित जनजातियों में कौन बहुपति विवाह की प्रथा को मानता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा टोडा। सरहुल त्यौहार कौन सी जनजाति मनाते हैं? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उरांव। सरहुल त्यौहार कौन सी जनजाति मनाते हैं? तो उरांव। एक जनजाति जो सरहुल त्यौहार मनाती है वह है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा मुंडा। एक जनजाति जो सरहुल त्यौहार मनाती है वह है कौन सी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मुंडा। धुमकरिया किस जनजाति का सामाजिक संस्था है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उरांव। धुमकरिया किस जनजाति का एक सामाजिक संस्था है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उरांव। उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा जौनसारी। उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा जौनसारी। मिजोरम में बस्ती संरूप मुख्यतः कटकों के साथ साथ रैखिक प्रतिरूप का है क्योंकि ए ऑप्शन हो जाएगा घाटिका कटकों की अपेक्षा ठंडी है। मिजोरम में बस्ती संरूप मुख्यतः कटकों के साथ साथ रैखिक प्रतिरूप का है क्योंकि ए ऑप्शन हो जाएगा घाटिका कटकों की अपेक्षा ठंडी है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर भी स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहें तो इसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पढ़ सकते हैं। टोडा जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु। टोडा जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो बिहू असम यह बिल्कुल सही है, ओनम आंध्र प्रदेश यह गलत है, पोंगल तमिलनाडु यह बिल्कुल सही है और बैसाखी पंजाब यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत है, ओनम आंध्र प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पे राज्य दिया हुआ है और मुख्य भाषा दी हुई है। तो गोवा कोंकणी यह बिल्कुल सही है, मेघालय खासी यह भी बिल्कुल सही है, नागालैंड अंगामी यह भी बिल्कुल सही है, सिक्किम तिब्बती यह बिल्कुल गलत है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा सिक्किम तिब्बती गलत ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन युगम सुमेलित नहीं है? तो इसका भी आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहें तो नीचे यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे पढ़ सकते हैं। भील जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। भील जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो महाराष्ट्र में। भारत के निम्नलिखित जनजातियों में से किसमें बहुपति विवाह की प्रथा मानी जाती है? नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चयन कीजिए। तो इसमें जौनसारी और टोडा हो जाएगा सी तीन और चार, सी ऑप्शन हो जाएगा तीन और चार, जौनसारी और टोडा। यहाँ पर सुमेलित करने के लिए दिया हुआ जनजाति और निवास स्थान, तो भील हो जाएगा राजस्थान, संथाल हो जाएगा झारखंड, राजी हो जाएगा उत्तराखंड और लेपचा हो जाएगा सिक्किम। बी ऑप्शन चार तीन दो एक, चार तीन दो एक। भील हो जाएगा राजस्थान, संथाल हो जाएगा झारखंड, राजी हो जाएगा उत्तराखंड और लेपचा हो जाएगा सिक्किम। फिर से यहाँ पे सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है जनजाति और क्षेत्र।
तो बीरहोर हो जाएगा झारखंड, भूटिया हो जाएगा सिक्किम, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु और सेंटिनेली हो जाएगा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। ए ऑप्शन हो जाएगा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक। फिर से बीरहोर हो जाएगा झारखंड, भूटिया हो जाएगा सिक्किम, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु और सेंटिनेली हो जाएगा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। ए ऑप्शन चार तीन दो एक। अगला प्रश्न फिर से सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है। तो टोडा हो जाएगा तमिलनाडु, लेप्चा हो जाएगा सिक्किम, बीरहोर हो जाएगा झारखंड और गारो हो जाएगा मेघालय। बी ऑप्शन तीन एक चार दो, तीन एक चार दो। टोडा हो जाएगा तमिलनाडु, लेप्चा हो जाएगा सिक्किम, बीरहोर हो जाएगा झारखंड और गारो हो जाएगा मेघालय। अगला प्रश्न फिर से सुमेलित करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। थारू हो जाएगा उत्तर प्रदेश, भील हो जाएगा राजस्थान, गद्दी हो जाएगा हिमाचल प्रदेश और मुंडा हो जाएगा झारखंड। फिर से थारू हो जाएगा उत्तर प्रदेश, भील हो जाएगा राजस्थान, गद्दी हो जाएगा हिमाचल प्रदेश और मुंडा हो जाएगा झारखंड। डी ऑप्शन था चार एक दो तीन, चार एक दो तीन। सहरिया जनजाति के लोग जो हाल ही में चर्चा में थे कहाँ के निवासी हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान। सहरिया जनजाति के लोग जो हाल ही में चर्चा में थे कहाँ के निवासी है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान। यहाँ पे अगला प्रश्न मिलान करने के लिए दिया हुआ है जनजाति और निवास स्थान। तो जौनसारी हो जाएगा उत्तराखंड, संथाल हो जाएगा झारखंड, भील हो जाएगा मध्य प्रदेश और लेपचा हो जाएगा सिक्किम। फिर से जौनसारी हो जाएगा उत्तराखंड, संथाल हो जाएगा झारखंड, भील हो जाएगा मध्य प्रदेश और लेपचा हो जाएगा सिक्किम। बी ऑप्शन है चार एक दो तीन एक दो चार, तीन एक दो चार। भारत में जनजातियों के निर्धारण का क्या आधार है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा सांस्कृतिक विशेष विशेषीकरण और विभिन्न आवास। भारत में जनजातियों के निर्धारीकरण का क्या आधार है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवास। सुमेलित कीजिए, यहाँ पे फिर से सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है, आइए देखते हैं। तो पहाड़ी कोरबा हो जाएगा जशपुर, बैगा हो जाएगा मांडला, मारिया हो जाएगा पतालकोट छिंदवाड़ा और सहरिया हो जाएगा ग्वालियर। ए ऑप्शन हो जाएगा दो एक चार तीन, दो एक चार तीन। पहाड़िया कोरबा हो जाएगा जशपुर, बैगा हो जाएगा मांडला, मारिया हो जाएगा पतालकोट छिंदवाड़ा और सहरिया हो जाएगा ग्वालियर। यहाँ पे अगला प्रश्न फिर से सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है, आइए देख लेते हैं। मोपला हो जाएगा केरल, मुरिया हो जाएगा छत्तीसगढ़, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु और मुंडा हो जाएगा उड़ीसा। मोपला हो जाएगा केरल, मुरिया हो जाएगा छत्तीसगढ़, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु और मुंडा हो जाएगा उड़ीसा। डी ऑप्शन है C D B A, C D B A.
अगला, टोडा जनजाति मुख्यतः निवास करती है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु में। टोडा जनजाति मुख्यतः निवास करती है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु में। निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है? तो भारत के संविधान में अनुसूचित जनजाति का कोई कोई परिभाषा नहीं है, यह बिल्कुल सही है। देश की कुल जनजातीय जनसंख्या के आधे से कुछ अधिक संख्या उत्तर पूर्वी भारत में है, यह बिल्कुल गलत है। टोडा कहलाने वाले लोग नीलगिरी क्षेत्र में रहते हैं, यह बिल्कुल सही है। नागालैंड में बोली जाने वाली भाषाओं में से लोथा एक है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। देश की कुल जनजातीय जनसंख्या के आधे से कुछ अधिक संख्या उत्तर पूर्वी भारत में है। भारत के चंगपा समुदाय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें देखना कौन सा सही है। तो यह मुख्यतः उत्तराखंड राज्य में स्थित है, यह बिल्कुल गलत है। वे अच्छे किस्म के ऊन देने वाले पश्मीना बकरों या बकरियों को पालते हैं, यह बिल्कुल सही है। उन्होंने अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में रखा जाता है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन। वे अच्छे किस्म की ऊन देने वाले पश्मीना बकरों या बकरियों को पालते हैं, यह बिल्कुल सही है। उन्हें अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में रखा जाता है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन। निम्नलिखित आदिम जनजातियों प्रिमिटिव ट्राइब तथा उनके निवास स्थानों के युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहे तो इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पढ़ सकते हैं। नीचे लिखे राज्यों एवं जनजातियों की युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो असम मीरी बिल्कुल सही है, नागालैंड कोन्याक बिल्कुल सही है, अरुणाचल प्रदेश अपतानी यह बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश लाम लंबाडा यह बिल्कुल गलत है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा मध्य प्रदेश लंबाडा गलत ऑप्शन। इनमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो शेरपा नेपाल यह बिल्कुल सही है, थारू उत्तराखंड यह भी बिल्कुल सही है, टोडा दक्षिण भारत यह बिल्कुल सही है, जुलू उड़ीसा यह गलत है। तो डी ऑप्शन इसमें हो जाएगा जुलू ओडिशा। सही जोड़े बनाई तथा नीचे दिए गए कोट का सही उत्तर चुनी है। तो आइए देखते हैं। छिंदवाड़ा हो जाएगा भारिया, मांडला हो जाएगा गोंड, झाबुआ झाबुआ हो जाएगा भील और शिवपुर हो जाएगा पुरी हो जाएगा सहरिया। सी ऑप्शन हो जाएगा दो तीन एक चार, दो तीन एक चार। छिंदवाड़ा हो जाएगा भारिया, मांडला हो जाएगा गोंड, झाबुआ हो जाएगा भील और शिवपुरी हो जाएगा सहरिया। निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है? तो बी हो जाएगा रेंगमा। बाकी हालचू, ओंजे और शैम्पेन इसके निवासी हैं, रेंगमा नहीं है। निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओंजो जनजाति के लोग किसमें रहते हैं? तो ए ऑप्शन हो जाएगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह। निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओंजो जनजाति के लोग किसमें रहते हैं? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ शेरप शेरपेन जनजाति पाई जाती है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा निकोबार द्वीप समूह। निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ शेरपेन जनजाति पाई जाती है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा निकोबार द्वीप समूह। जारवा जनजाति पाई जाती है कहाँ? तो ई ऑप्शन हो जाएगा निकोबार द्वीप। जारवा जनजाति पाई जाती है कहाँ? तो ई ऑप्शन हो जाएगा निकोबार द्वीप।
जारवा जनजाति के लोग जो हाल ही में चर्चा में रहे कहाँ के निवासी हैं? तो डी ऑप्शन हो जाएगा अंडमान निकोबार। जारवा जनजाति के लोग जो हाल ही में चर्चा में रहे कहाँ के निवासी हैं? तो डी ऑप्शन हो जाएगा अंडमान निकोबार। निम्नलिखित राज्य केंद्र शासित राज्यों में जारवा जनजाति का निवास स्थान है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा अंडमान निकोबार। निम्नलिखित राज्य या केंद्र शासित राज्यों में जारवा जनजाति का निवास स्थान है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा अंडमान और निकोबार। भारत का सर्वाधिक आद्य जनजाति है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा जारवा। भारत का सर्वाधिक आद्य जनजाति क्या है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जारवा। मंगानियार के नाम से जाना जाने वाला लोगों का समुदाय, बी ऑप्शन हो जाएगा पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात। मांगनियार के नाम से जाने जाने वाले लोगों का समुदाय है किसका? तो बी ऑप्शन हो जाएगा पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात हैं। निम्नलिखित में से कौन आदिम जनजाति है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा कोरबा। निम्नलिखित में से कौन आदिम जनजाति है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा कोरबा। झूमिंग करते हैं तो बी ऑप्शन हो जाएगा खासी। झूमिंग करते हैं कौन? तो बी ऑप्शन हो जाएगा खासी। कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा खैरवार। कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा खैरवार। यहाँ पर सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है, तो आइए सुमेलित करते हैं। संथाल हो जाएगा झारखंड, भील हो जाएगा राजस्थान, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु और जरावस हो जाएगा अंडमान निकोबार। बी ऑप्शन है तीन चार एक दो, तीन चार एक दो। संथाल हो जाएगा झारखंड, भील हो जाएगा राजस्थान, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु और जरावास हो जाएगा अंडमान निकोबार। अगला प्रश्न, कुडुख बोली कौन बोलते हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा उरांव। कुडुख बोली कौन बोलते हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा उरांव। कौन से राज्य में हलाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाए जाते हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा त्रिपुरा। कौन से राज्य में हलाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाए जाते हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा त्रिपुरा में। यहाँ पे अगला प्रश्न सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है, तो गद्दी हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु, खासी हो जाएगा मेघालय और नागा हो जाएगा मणिपुर। डी ऑप्शन हो जाएगा दो चार एक तीन, दो चार एक तीन। गद्दी हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, टोडा हो जाएगा तमिलनाडु, खासी हो जाएगा मेघालय और नागा हो जाएगा मणिपुर में। किस जनजाति में रसोई घर जिसे लाल बंगला कहते हैं पाया जाता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा भुंजिया। किस जनजाति में रसोई घर जिसे लाल बंगला कहते हैं पाया जाता है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा भुंजिया में। किस जनजाति की आजीविका पारंपरिक रूप से बांस पर आधारित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कमार। किस जनजाति की आजीविका पारंपरिक रूप से बांस पर आधारित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कमार। किस विशेष पहाड़ी जनजाति की जनसंख्या छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा बैगा। किसी किस विशेष पहाड़ी जनजाति की जनसंख्या छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा बैगा।
बिलवा नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बैगा। बिलमा नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बैगा। गोदा गोदने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा ओझा। गोदना गोदने वाली अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा ओझा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो गोंड अगरिया बिल्कुल सही है, बैगा बिजुहार यह भी बिल्कुल सही है, भारिया पटरिया यह गलत है, कोरकू महार यह भी गलत है। तो सी और डी दोनों इसमें है, भारिया पटालिया गलत है और को, कोरकू महार यह भी गलत है। निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है? तो भील गुजरात यह बिल्कुल सही है, गद्दी हिमाचल प्रदेश यह भी सही है, कोटा तमिलनाडु यह भी सही है, टोडा केरल यह गलत है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा टोडा केरल। भारमौर जनजाति क्षेत्र किस प्रांत में स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। भारमौर जनजातीय क्षेत्र किस प्रांत में स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में। यहाँ पर सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है आदिवासी और अवस्थिति, तो कौन कहाँ रहता है यह देखना है। तो भील हो जाएगा राजस्थान, गोंड हो जाएगा छत्तीसगढ़, लिम्बुस हो जाएगा सिक्किम और कोन्याक हो जाएगा नागालैंड। ए ऑप्शन है दो तीन चार एक, दो तीन चार एक। भील हो जाएगा राजस्थान, गोंड हो जाएगा छत्तीसगढ़, लिम्बुस हो जाएगा सिक्किम और कोन्याक हो जाएगा नागालैंड। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अंगामी नागालैंड यह बिल्कुल सही है, बीरहोर झारखंड यह भी बिल्कुल सही है, खास अरुणाचल प्रदेश यह गलत है, टोडा तमिलनाडु यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, खास अरुणाचल प्रदेश। तमरिया जनजाति भारत के निम्न किस राज्य में पाई जाती है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा झारखंड। तमरिया जनजाति भारत के निम्नलिखित किस राज्य में पाई जाती है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा झारखंड में। कौन सी जनजाति लोहासुर को अपना देवता मानती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा अगरिया। कौन सी जनजाति लोहासुर को अपना देवता मानती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा अगरिया। गहिरा गुरु किस जनजाति के थे? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कांवर। गहिरा गुरु किस जनजाति के थे? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कांवर के। काठी है तो डी ऑप्शन हो जाएगा लोक नृत्य। काठी है क्या? तो डी ऑप्शन लोक नृत्य। निम्नलिखित में से कौन सा दो सही सुमेलित है? यहाँ पर जनजाति दिया हुआ है और राज्य दिया हुआ है। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग मैं इसके आपका पढ़ देता हूँ। केरिया उड़ीसा, कुकी उत्तर प्रदेश, यांदी राजस्थान और पलियान तमिलनाडु। यहाँ पे आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहे तो इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे पढ़ सकते हैं।
अब अगला सेक्शन है हमारा भारत, सॉरी भाषा। तो भाषा को हम अगले वीडियो लेक्चर में करेंगे। इस वीडियो लेक्चर को यहीं पर समाप्त करते हैं। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लगी और आप इससे कितने लाभान्वित हुए हैं। भाषा एक छोटा सेक्शन है तो इसे हम लोग इसी में कर लेंगे। आइए शुरू करते हैं। हमें लगा भाषा बड़ा सेक्शन है इसलिए हम सोचे कि अगले वीडियो लेक्चर में करेंगे, मगर ये छोटा है। भारत के संदर्भ में हलबी हो और कोई पद किससे संबंधित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा जनजातीय भाषा से। भारत के संदर्भ में हल्बी हो और कोई किससे संबंधित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा जनजातीय भाषा से। हिंदी के पश्चात कौन सी भारतीय भाषा विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बंगाली। हिंदी के पश्चात कौन सी भारतीय भाषा विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बंगाली। भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली भाषाओं में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद किसका नंबर आता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बांग्ला। भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली भाषाओं में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद किसका नंबर आता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बांग्ला। हिंदी के पश्चात कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक बोली जाती है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बांग्ला। हिंदी के पश्चात कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक बोली जाती है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बांग्ला। निम्नांकित में से भारत का कौन सा सबसे बड़ा भाषाई समूह है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा इंडो आर्यन। निम्नांकित में से कौन सा सबसे बड़ा भाषाई समूह है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा इंडो आर्यन। निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सा एक ऑस्ट्रिक समूह की है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा खासी। निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सी एक ऑस्ट्रिक समूह की है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा खासी। नीचे दिए गए मानचित्र पर विचार कीजिए। ये यूपी का मानचित्र है, विभाजन से पहले का। ए बी सी डी द्वारा अंकित क्षेत्र में मुख्यतः बोली जाने वाली भाषाएं क्रमशः है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा, पहला हो जाएगा ए ऑप्शन में ब्रज भाषा, बी में हो जाएगा अवधी, सी में हो जाएगा भोजपुरी तथा डी में हो जाएगा मैथिली। फिर से यह सी ऑप्शन हो जाएगा ब्रज भाषा, अवधी, भोजपुरी तथा मैथिली। वर्ष 2014 में किसे प्राच्य भाषा का दर्जा दिया गया है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उड़ीसा। वर्ष 2014 में किसे प्राच्य भाषा का दर्जा दिया गया है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उड़ीसा। तो अगला हमारा जो सेक्शन रहेगा वह अपवाह तंत्र रहेगा, जिसमें पहला है गंगा नदी तंत्र। तो इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे समाप्त करते हैं, बाकी का सेक्शन अगले वीडियो लेक्चर में करेंगे। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आएगा। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे कि आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इससे कितने लाभान्वित हो रहे हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बार देखें ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके और आप लोग एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को देखते रहे, रिवाइज करते रहें और जितना ज़्यादा बार देखेंगे उतना अच्छा आपका रिवीजन हो जाएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए।